दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों, सबसे पहले आपको इस दिवाली की बहुत बहुत बधाई। और मैं चाहता हूँ ये दिवाली आपके परिवार में सुख समृद्धि लेके आए और सब लोग खुशहाली से इस दिवाली के पर्व को मनाएं। तो दोस्तों, ये तो रही दिवाली की बधाई। और इस वीडियो में अब आगे चर्चा स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपने इसका शीर्षक देखा होगा, आपने इसका वीडियो का जो टाइटल देखा होगा, तो उससे आपको कुछ अनुमान हो गया होगा कि इस वीडियो में मैं Upcomingaffordable Projects हैं उनकी डिटेल लेके आया हूं और कुछ दीनदयाल पॉलिसी के अंडर जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी भी डिटेल इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए लेके आया हूं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Affordable प्रोजेक्ट के ऊपर, क्योंकि Affordable तो हमेशा ही चर्चा में रहते हैं, तो इसके ऊपर हम पहले चर्चा स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, Affordable में काफ़ी दिनों से आपको एक अपडेट मिल रहा है कि रेट रिवाइज़ हो रहे हैं, रेट रिवाइज़ हो रहे हैं। तो फाइनली एक न्यूज़पेपर में भी एक हमने देखा है कि ये रेट रिवीजन की बात आ गई है। तो देखते हैं अब इसके ऊपर कब फाइनल ऑर्डर आता है। तो जैसे ही फाइनल ऑर्डर आएगा तो ये रेट रिवाइज़ हो जाएंगे मोस्ट प्रॉबली। जो कि फ़्लैट का जो रेट है Affordablehousing में, जो हरियाणा में जो चार हज़ार रुपये तय किया गया था Gurgaon और फरीदाबाद जैसे रीजन्स में, तो वो बढ़ के अब बयालीस सौ रुपया हो जाएगा और बालकोनी के रेट में भी कुछ इजाफा होगा। तो जैसे ही इसकी अपडेट आ जाएगी, फाइनल एक ऑर्डर आ जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो आपको अपडेट मिल जाएगी। तो ये तो रही Affordable में जो रेट रिवीजन की बात थी। अब Affordable में हम बात कर लेते हैं कि Affordable में कौन कौन से प्रोजेक्ट अभी लाइंड अप हैं और इनका क्या स्टेटस है। तो देखिए, अभी Affordable में सबसे पहला प्रोजेक्ट जो कि जे एल एस एटी सिक्स, जो कि काफ़ी चर्चा में चल रहा है, तो ये सबसे पहले आएगा दिवाली के मोस्ट प्रॉब्ली कुछ ही दिनों बाद आपको ये प्रोजेक्ट देखने को मिल जाएगा अपना ऑनलाइन पोर्टल पे। और उसके बाद अगर हम चर्चा स्टार्ट करें तो एक सौ दो में कॉन्शियंट ग्रुप का एक प्रोजेक्ट आएगा। फिर उसके बाद आपका एक नब्बे में, सेक्टर नब्बे में एम आर जी का अल्टीमस का एक्सटेंशन आना है। और फिर उसके बाद जो जिसकी बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है, तो मैं कह रहा था कि जिसकी काफ़ी चर्चा हो रही है, काफ़ी दिनों से धूम है और काफ़ी लोग अवेट कर रहे थे कि कोई प्रोजेक्ट आए गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे कौन सा प्रोजेक्ट आ रहा है, कब आ रहा है, कब नहीं आ रहा, तो उसके ऊपर हम अब चर्चा स्टार्ट कर रहे हैं। वहाँ पे देखिए एक प्रोजेक्ट है सेक्टर बासठ में रॉयल ग्रीन के नाम से आ रहा है। ऑल्दो ये बिल्डर नया है, आ, पर बिल्डर के लिए देखिए जब इतना मायने नहीं रखता, क्योंकि जब लोकेशन ऐसी हो।
और जिसने भी Gurgaon में इन्वेस्टमेंट किया है या इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहा है तो उसे गोल्फ कोर्स या गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड का नाम ज़रूर पता होगा, क्योंकि ये ऑलरेडी डेवलप्ड लोकेशंस हैं और यहाँ पे अगर चीज़ें आपको Affordable के रेट पे मिलती है तो वो सोने पे सुहागा हो जाता है। तो ये तो रहे Affordable के कुछ अपडेट। और बाकी अगर हम अब दीनदयाल पे आ जाते हैं तो दीनदयाल में भी बहुत धूम मचा रखी है स्मार्ट वर्ल्ड ने और एम थ्री एम ने। आप लोग जानते ही हैं जो भी दीनदयाल के प्रोजेक्ट्स को फॉलो कर रहे हैं। तो दीनदयाल में भी अब स्मार्ट वर्ल्ड और एम थ्री एम के दो दो प्रोजेक्ट और लाइन अप हैं, जो कि एक सेक्टर 79 में है और एक सेक्टर 113 में है। तो जो 113 में जो प्रोजेक्ट है उसके उसके लिए काफ़ी लोग चर्चा कर रहे हैं ऑलरेडी मार्केट में, क्योंकि वो दिल्ली के नज़दीक प्रोजेक्ट पड़ जाता है और इसकी भी धूम बहुत अच्छी मचेगी, क्योंकि इस पर भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आने वाला है। क्योंकि जो भी Dwarkaexpressway पे अपने लिए प्रॉपर्टी देख रहे थे उनके लिए उन्हें एक अच्छा विकल्प नहीं मिल रहा था, बहुत लिमिटेड से ऑप्शन थे, या तो पुराने प्रोजेक्ट्स मिलते थे या फिर अगर कुछ नया मिलता था तो उसका रेट इस तरह से था चीज़ों का कि जो कि मतलब एक आम आदमी की पहुंच से बाहर थी। तो एक उनके लिए एक अच्छा विकल्प साबित होने वाला है ये वाला प्रोजेक्ट। तो जो भी Dwarkaexpressway पे देख रहे हैं, जिनको Affordable पसंद नहीं है और लग्जरी का सेगमेंट का उनका बजट नहीं बन पा रहा है, तो उनके लिए एक अच्छा विकल्प साबित होगा, जो कि सेक्टर एक सौ में तेरह में ऑलमोस्ट दिल्ली के बॉर्डर पे टच वाले सेक्टर में आएगा ये प्रोजेक्ट। तो मुझे लग रहा है कि इसका भी रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आने वाला है, क्योंकि अब जो लोगों के मन में शंका थी, जो जैसे M three M smart world को लेके शंका थी कि भाई इनका RERA आएगा, कैसे आएगा, क्या चीज़ें होंगी, तो वो रह अब ये ऑलरेडी 89 और 61 में जैसे इनका RERA भी आ चुका है, कंस्ट्रक्शन भी बहुत स्पीडअप चल रही है, तो उस हिसाब से वो शंकाएं भी दूर हो गई हैं। तो एक मैं कहूँगा कि ये एक अच्छे प्रोजेक्ट है जो कि जो कि दोनों लाइंड अप हैं। तो जो दीनदयाल में दीनदयाल कैटेगरी के प्रोजेक्ट्स में देख रहे हैं वो इस प्रोजेक्ट में मतलब जा सकते हैं जब भी ये लॉन्च होते हैं। और बाकी आ, कुछ बंधुओं के प्लॉटिंग को लेके भी काफ़ी क्वेश्चंस रहते हैं कि आ, सर आपने प्लॉट्स को हमेशा डिफेंड किया है अगेंस्ट टू फ्लैट, तो प्लॉट्स के भी कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं तो उनके बारे में भी बताइए। तो हाँ, मैं बता दूं कि देखिए प्लॉटिंग के भी काफ़ी प्रोजेक्ट आने हैं, मतलब एक के बाद एक धमाका आना है, मतलब दिवाली के बाद तो एक से एक धमाका आने वाला है। मतलब अभी ऐसे जैसे दिवाली में दिल्ली एनसीआर में पटाखों पे रोक लगी हुई है तो दिवाली का उतना मज़ा नहीं आ रहा है। तो दिवाली से प्री लॉन्च ज़्यादा नहीं हुए हैं, वही दिवा तो ये दिवाली के बाद काफ़ी लॉन्चेस हैं। तो ये देखने वाली बात है कि कैसा आप देखते हैं इनमें रिस्पॉन्स रहेगा। तो देखिए प्लॉट्स की अगर हम बात किए करें तो प्लॉट्स अभी ऑरेस ग्रुप का एक सेकेंड फेज़ आना है जो लग्जरी सेगमेंट में है सेक्टर 89 में, तो वो प्लॉट देख सकते हैं आप जिनको प्लॉट का ऑप्शन दे इसका ही। और और इस ग्रुप का ही एक दीनदयाल के अंडर भी प्रोजेक्ट लाइंड अप है कि जो कि सेक्टर 93 में आएगा होपफुली, पता नहीं अब देखिए कितना समय लग जाए, बट वो भी दीनदयाल के अंडर है। तो सेक्टर तिरानवे में उनका एक ये दीनदयाल के अंडर प्रोजेक्ट आना है। फिर आपने अभी कुछ दिनों पहले मेरे चैनल पे एक वीडियो देखा होगा पिरामिड नेस्ट की लोकेशन का, पिरामिड नेस्ट के ऊपर वीडियो बनाया था मैंने। तो पिरामिड नेस्ट जो सेक्टर पचासी में है वहाँ पे आ, आ, वो Affordable आना था, बट वो पता नहीं Affordable नहीं आ पाया या कुछ इश्यूज़ आ गए, तो वो भी सुनने में आ रहा है कि दीनदयाल में शायद कन्वर्ट हो जाए, तो वो भी एक अच्छी लोकेशन है। बाकी लेआउट साइट का जब कंफर्म होगा तो उससे और ज़्यादा पता चल जाएगा कि आ, किस तरह की साइट है। तो ये कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं और इसका मैंने बताया, ये बताया। और ऑलरेडी सत्या ग्रुप का एक प्रोजेक्ट चल रहा है सेक्टर 99 ए में, जो कि सत्या ग्रुप का प्रोजेक्ट है, जिसमें और ये दीनदयाल के अंडर जो फ्लोर आपके प्लॉट्स आए हुए हैं, जहाँ पे सत्तर से पचहत्तर हज़ार का रेट चल रहा है। कुछ वाटिका भी प्री बुकिंग ले रहा है आ, कुछ प्रोजेक्ट की, पर वाटिका में देखिए मैं जो भी मेरे से ख़ास जुड़े हुए हैं तो मैं उनको बोलता हूँ कि थोड़ा ध्यानपूर्वक जाइए, क्योंकि काफ़ी चीज़ें वाटिका की अभी क्लियर नहीं है। तो वाटिका में जो इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं खासकर उनके दीनदयाल के प्रोजेक्ट के अंदर, तो एक बारी उनके लाइसेंस और RERA का स्टेटस जान लीजिए, तभी ही उसके अंदर बढ़िए। और बाकी रह गया एक जेएमएस ग्रुप है, जेएमएस ग्रुप का 95 ए में प्लॉटिंग ऑलरेडी फर्स्ट फेज़ बिक चुका है, सेकंड फेज़ में आ, शायद उनके फ्लोर्स आ रहे हैं। तो ये कुछ एक दीनदयाल के प्लॉटिंग और फ्लोर्स के ऊपर कुछ छोटी सी अपडेट थी मेरे साइड से। और बाकी अगर मैं मिस कर रहा हूँ तो, तो मेरे हिसाब से मैंने मोरलेस सारा कवर कर दिया है कि जो भी अभी प्लॉटिंग के प्रोजेक्ट्स आने हैं, जो भी मुझे मतलब हाल फ़िलहाल में जो दिख रहे हैं वो मैंने आपके साथ सारे शेयर कर दिए डिटेल। बाकी कुछ भी अगर देखे फिर भी कुछ रह गया हो तो किसी भी कारणवश तो मुझे आप कमेंट कर सकते हैं, मेरे से कमेंट से भी पूछ सकते हैं। और जो मेरे टेलीग्राम ग्रुप में लोग जुड़े हैं उन्हें तो रेगुलर खैर अपडेट मिलता ही रहता है, क्योंकि वहाँ पे आप चीज़ें जल्दी अपडेट मिल जाती हैं। यहाँ वीडियो लाने में, वीडियो शूट करने में समय लगता है, एडिटिंग करने में, तो आप जानते हैं यहाँ पे अपडेट जो आता है वो थोड़ा लेट आता है। और टेलीग्राम जो ग्रुप में लोग जुड़े हैं तो वहाँ अपडेट चीज़ें जल्दी मिल जाती है। तो जिनको देखिए ऐसा इंटरेस्ट हो, जिनको चीज़ें की नॉलेज जल्दी चाहिए मार्केट्स में जब चीज़ें सर्कुलेट हो रही हैं, अब ये मार्केट में जाएगा वीडियो, मतलब ये तो ऑनलाइन है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जा रहा है, तो बहुत लोग जान जाएंगे इन चीज़ों के बारे में। बट अगर किन्हीं को प्रियर इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो वो मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकता है, जिसका लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो यही तो दोस्तों ये कुछ जो अपडेट थी मुझे इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को देनी थी। काफ़ी लोगों को मतलब काफ़ी लोगों की इच्छा थी कि कुछ अपडेट है तो बताइए Gurgaon के रियल एस्टेट में क्या क्या अपडेट हैं, क्या चीज़ें आने वाली हैं, हम लोग वेट करें या पुराने प्रोजेक्ट जो ऑलरेडी हैं उनमें इन्वेस्ट करें। तो देखिए मैं कहता हूँ कि आपने अपनी प्रायोरिटी डिसाइड करनी है, आपको चीज़ें कहाँ सूट करती हैं कहाँ सूट नहीं करती। कल को पता चले आपने जल्दबाजी में, देखिए मार्केट में आ, मैं बताऊं कि आपको ना ऐसा दिखाया जाएगा, ऐसा समझाया जाएगा कि ये चीज़ है, लास्ट है, उसके बाद कुछ नहीं है। तो इस तरह से फंसने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट आने वाले हैं। अब जैसे एमआरजी और कॉन्शेंट का ही एग्जांपल ले लीजिए, उसकी इस तरह से मार्केटिंग की गई थी इन प्रोजेक्ट्स की Affordable में कि हाँ नहीं इसके बाद है कुछ नहीं आने वाला Affordable में। तो देखिए अब इससे अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट आ रहे हैं। इवन दो मैं तो ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट आ रहे हैं किसी का अगर एमआरजी में वो एमआरजी कैंसिल करा के उसमें भी जाएगा। तो ऐसा ऐसा मतलब आप मत कीजिए कि बहुत जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत है। तो इसीलिए मतलब सोच समझ के बिल्कुल ध्यानपूर्वक अपना डिसीजन लीजिए भी कौन सी लोकेशन आपको कौन सी जगह सूट करती है, तो वहाँ कोई प्रोजेक्ट आने वाला है तो उसी में ही जाइए जो कि आपको ज़्यादा सूटेबल हो। तो और इसी तरह की इन्फॉर्मेशन खैर हमारे ग्रुप में आ, हम लोग शेयर करते रहते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में ऑलरेडी आप जैसे ही लोग जुड़े हुए हैं, कई इन्फॉर्मेशन हमें उनके द्वारा मिलती है, कई इन्फॉर्मेशन जो मेरे पास होती है मैं उनको देता हूँ। तो इसलिए टेलीग्राम ग्रुप में भी जुड़ जुड़े रहेंगे जुड़ेंगे तो बहुत बेहतरीन रहेगा। क्योंकि चैनल पे तो देखिए अपडेट डालता हूँ पर बहुत चीज़ें होती हैं मैं चैनल पे नहीं डाल पाता, तो वो हम टेलीग्राम ग्रुप पे अपना डिस्कशन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बस इतना सा ही अपडेट था, एक छोटे सा वीडियो था आपके लिए। और मैंने सोचा आपसे काफ़ी दिन हो गए गुफ्तगू भी नहीं की, थोड़ा दिवाली करके थोड़ा बिज़ी चल रहा था, कुछ ऑफिशियल काम थे, कुछ पर्सनल काम थे, बस उन्हीं चीज़ों में बिज़ी था तो वीडियो नहीं लेके आ पाया। काफ़ी अंतराल बाद वीडियो आ रहे हैं मेरे, बट दिवाली के बाद ये वीडियो आपको रेगुलर मिलेंगे और आपको कोई आ, मतलब <laughs> मतलब आपको शिकायत का मौका नहीं दिया जाएगा। तो यही था दोस्तों, अब अब मिलते हैं अब आपको दिवाली के बाद, मतलब आज के बाद कल, यानी कल नहीं आ पाए तो परसों ज़रूर आ जाएगा वीडियो मेरे चैनल पे। तो चैनल पे बने रहिए, इस तरह के रेगुलर अपडेट आपको मिलते रहेंगे। बाकी कुछ भी आ, किसी को पर्सनल कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए और वहाँ पे हम वो चीज़ें क्लियर कर देंगे, क्योंकि हर एक चीज़ का देखिए आंसर कमेंट के द्वारा नहीं दिया जा सकता। जितना पॉसिबल होता है फिर भी मैं करता हूँ, बट हर एक चीज़ हर एक क्वेरी मैं कमेंट कमेंट पे सॉल्व नहीं कर सकता। तो दोस्तों चलिए once again happy Diwali to you all care और प्लस हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर लेना। जब अगर वीडियो यहाँ तक देखा है तो बस यही गुजारिश रहे आपसे कि जिससे ये इस तरह की इन्फॉर्मेशन ज़्यादा लोगों तक पहुँचती रहे। और बाकी वीडियो में कुछ जो चीज़ कमी लगी हो या अच्छा ही लगी हो वो कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, bye bye and take care.